Hello guys, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं cloud क्या होता है। इस वीडियो में हम jiocloud के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। jiocloud क्यों बेटर है दूसरे cloud storage app से, jiocloud क्या क्या फीचर्स प्रोवाइड करता है, क्या ये सिक्योर है, इसमें एक refer and earn का प्रोग्राम भी आता है जिसकी वजह से आप अपनी storage पचपन जीबी तक एक्सपांड कर सकते हैं। तो मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Tech in Short. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, cloud storage सिस्टम क्या है यह सबसे पहले आज हम देखते हैं। ट्रेडिशनल वे में लोग क्या करते हैं तो अपना data pen drive, hard drive में स्टोर करते हैं। तो इसका प्रॉब्लम क्या हो जाता है, अगर आपके हार्ड ड्राइव करप्ट हो जाए, अब अगर आपका पेन ड्राइव लॉस्ट हो जाए तो आपका data लॉस होने का चांसेस होता है। और आप अगर मोबाइल में अपने data रखते हैं तो मोबाइल की storage full होने का प्रॉब्लम आता है। तो इस सब से छुटकारा पाने के लिए एक बेस्ट वे है cloud storage system. Cloud storage system क्या होता है, आप अपना data दूसरे सर्वर्स पे रखते हैं, जैसे कि वो सिक्योर वे में रखा जाता है, आप कहीं से भी वो data एक्सेस कर सकते हैं। तो आप दोस्तों दुनिया में कहीं भी जाए आपको वो cloud storage accessible होगा। आप उस cloud सर्विस प्रोवाइडर के वेबसाइट में login करके अपना data कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हम ऐसे एक best cloud service provider app देखने वाले जिसका नाम jiocloud है। तो jiocloud क्या है ये हम देखते हैं। तो jiocloud क्या है? JioCloud is a safe and secure cloud storage system offered by the Jio. JioCloud में आप अपने मोबाइल में से म्यूजिक, फोटोज, वीडियोस, डॉक्यूमेंट्स जो कुछ भी रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। दोस्तों आज की तारीख में मार्केट में बहुत से cloud service providers available है, जैसे कि गूगल का गूगल ड्राइव और गूगल फोटोज, माइक्रोसॉफ्ट का वन ड्राइव, ड्रॉप बॉक्स, मेगा जैसे बहुत सारे cloud सर्विस प्रोवाइडर्स है। अब इनसे jiocloud में ऐसा कौन से फीचर्स है जो jiocloud को स्पेशल बना देते हैं। jiocloud के पास सबसे बड़ा एडवांटेज है कि jiocloud आपको पचपन जीबी तक storage प्रोवाइड करता है। आपको data इंक्रिप्शन जैसी सिक्योरिटी टेक्निक्स मिलती है, आपको remote logout जैसे फीचर मिलता है। अगर आपका मोबाइल खो जाए तो आप रिमोटली दूसरे device से logout कर सकते हैं। आपको free अप device जैसा भी फीचर मिलता है, जैसे कि आपका जितना भी फोटो वीडियो बैकअप हुआ है वो आप सिक्योरली डिलीट कर सकते हैं अपने मोबाइल की storage से। तो अभी देखते हैं हम jiocloud कैसे स्टेप बाय स्टेप शुरू कर सकते हैं और कौन से भी device में कैसे एक्सेस कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको jiocloud install करना होगा तो आप अपने मोबाइल में पहले प्ले स्टोर में जाइए, प्ले स्टोर पे जाके उधर jiocloud सर्च कीजिए और install बटन पे क्लिक कीजिए। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में jiocloud डाउनलोड करने का लिंक भी मिल जाएगा। अगर आप jio यूज़र नहीं भी है फिर भी आप jiocloud use कर सकते हैं। आप अपने facebook से और जियो गूगल की आईडी से login करके jiocloud use कर सकते हैं।
install होने के बाद ओपन बटन पे क्लिक कीजिए। अगर आप नए यूज़र है, आपने पहले कभी भी jiocloud use नहीं किया है, तो आपको साइन अप का ऑप्शन मिल जाएगा। साइन अप पे क्लिक कीजिए। अगर आप jio यूज़र है तो आपको पचपन जी बी की cloud storage मिल जाएगी। अगर आप अपने गूगल के ईमेल आईडी से login करते हैं तो आपको बावन जी बी की cloud storage मिल जाएगी। साइन अप पे क्लिक करके आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ एंटर कीजिए। अपना मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद जनरेट ओ टी पी पे क्लिक कीजिए। इसके बाद आपके मोबाइल पे एक ओ टी पी आ जाएगा। वो ओ टी पी डालने के बाद आप login कर सकते हैं। अगर आपने jiocloud पहले कभी install किया नहीं है और आप नए हैं jiocloud पे, तो आपको login करते वक्त एंटर रेफरल कोड here नाम का एक बॉक्स दिख जाएगा। उधर आपको रेफरल कोड एंटर करना होगा। आपके घर में अगर jio किसी ने jiocloud use किया है तो आप उसका रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो अभी स्क्रीन पे मेरा रेफरल कोड दिख रहा होगा, वो आप एंटर कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मेरा रेफरल कोड दे दूंगा, आप वो यूज़ कर सकते हैं। रेफरल कोड यूज़ करने का फ़ायदा ये होता है, अगर आप विदाउट रेफरल कोड login कर जाते हैं तो आप jio यूज़र है तो आपको पाँच जी बी की पहले storage मिल जाती है। अगर आप नई jio यूज़र नहीं भी है तो भी आपको शुरुआत में दो जी बी की storage मिल जाती है। रेफरल कोड यूज़ करने के बाद आपको extra additional ten G B की storage मिल जाती है। jio के refer and earn programme में अगर आप किसी पाँच लोगों को रेफ़र करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा फिफ्टी जी बी की storage मिल जाती है। तो ऐसे करके आप jio यूज़र है तो आपको पचपन जी बी की storage, और आप jio यूज़र नहीं भी है तो आपको बावन जी बी की cloud storage मिल जाती है। अगर आपने पहले कभी jiocloud login करके अनइंस्टॉल कर दिया होगा तो आप अपना Jio mobile number direct enter करके सेंड ओ टी पी पे क्लिक करके login कर सकते हैं। अगर आप jio यूज़र नहीं भी है फिर भी नीचे अदर login ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपने गूगल या facebook से login कर सकते हैं। तो मैंने पहले install jiocloud login कर लिया था, इसलिए मैं अपना मोबाइल नंबर डाल के ओ टी पी एंटर करके login कर लेता हूँ। मैं अपने jiocloud अकाउंट में सक्सेसफुली login हो चुका हूँ। आप मेरी storage देख सकते हैं। नीचे आपको let's go का ऑप्शन मिल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके नेक्स्ट कीजिए। नेक्स्ट आपको यहाँ ओरिजिनल क्वालिटी सिलेक्ट करना है और आपको जो जो बैकअप करना है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट करके वाईफाई प्लस सेल्यूलर का ऑप्शन चूज़ करके कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए और कंटिन्यू पे क्लिक करके सब परमिशंस एलो एलो कर दीजिए।
आपको अपर राइट कॉर्नर में थ्री लाइंस दिख जाएगी, उस पर क्लिक करके सेटिंग पर क्लिक करके ऑटो बैकअप पे क्लिक कीजिए। इधर आपको ऑटो बैकअप ऑन करना होगा और आपको जो जो फोल्डर्स बैकअप करने होंगे वो टर्न ऑन करने होंगे। आपको अगर अपनी तरीके से सेटिंग कस्टमाइज़ करनी होगी तो आप कर सकते हैं। इसके बाद आपको प्रीवियस मेनू में आना है। इधर आपको पासवर्ड लॉक का ऑप्शन दिख जाएगा। अगर आप पासवर्ड लॉक का ऑप्शन ऑन कर देते हैं तो हर वक्त आप जब ऐप ओपन करेंगे तब आपको ये पासवर्ड पूछेगा। अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में jiocloud login करने के लिए सबसे पहले आप अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कीजिए। क्रोम पे जाके आप jiocloud सर्च कीजिए। jiocloud सर्च करने के बाद सबसे पहले जो लिंक दिख जाएगी उस लिंक पे क्लिक करके आप login के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। login के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको एंटर मोबाइल नंबर का ऑप्शन दिख जाएगा। उधर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करके सेंड ओ टी पी पे क्लिक करना होगा। नहीं तो आप अपने गूगल या फेसबुक से भी login किया है तो कर सकते हैं। मैं अपनी केस में login using Q R code कर रहा हूँ। Login using Q R code करने के लिए सबसे पहले आपको अपने jiocloud app में connect to web option select करना होगा। इसके बाद कैमरा जो भी परमिशंस मांगता है उसको अलाउ करके अपने कैमरे से आपको डेस्कटॉप पे जो क्यू आर कोड दिख रहा होगा वो स्कैन कर लीजिए। स्कैन करने के बाद आपका jiocloud डेस्कटॉप पे login हो जाएगा।
तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी नई नई ट्रिक्स की वीडियो लाता रहूँगा। तब तक के लिए गुड बाय।